Computer networking में DORA Process क्या होती है, कैसे एंड डिवाइसेस को logical address अपने आप मिल जाते हैं, चाहे IPv4 address हो चाहे IPv6 address. क्या होता है पूरा प्रोसेस डोरा का DHCP process में। दोस्तों अगर आपने हमारा channel A2IT ONLINE अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। आते हैं अपने main topic पे। दोस्तों DHCP dynamic host configuration protocol होता है जिसकी हेल्प से हम अपने एंड डिवाइसेस को ऑटोमेटिक आईपी एड्रेस प्रोवाइड करते हैं। इसके अंदर एक प्रोसेस होती है DORA Process. डोरा की फुल फॉर्म होती है discover, offer, request and acknowledgement. मतलब जब भी हम कोई network design या फिर सोहो डिजाइन बनाते हैं, सोहो डिजाइन का मतलब समझते हैं small office home office design, जिसमें एंड डिवाइसेस ज्यादा हो तो उस केस में कंप्यूटर्स को ऑटोमेटिक आईपी एड्रेस देने के लिए ये प्रोसेस यूज होती है, जिसमें डिजाइन बनने के बाद automatically राउटर से या सर्वर की हेल्प से हम अपने पीसीज को आईपी एड्रेस देते हैं। तो इस प्रोसेस को हम टोटली प्रैक्टिकल बेस करेंगे। तो इसके लिए मैं ओपन करने जा रहा हूं मेरा सिमुलेटर। इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे channel A2IT ONLINE को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सिस्को पैकेट ट्रेसर, जिसमें मेरा एक सोहो डिजाइन बना है, इसमें मैंने एक राउटर का यूज किया है, एक स्विच का यूज किया है और मैंने चार पीसीज का यूज किया है। आपको पता है कि पीसीज को आईपी एड्रेस देने पड़ते हैं, लेकिन DHCP process में डोरा का मतलब है जब इस पीसी को आईपी एड्रेस चाहिए होगा राउटर से तो पहले होगी डिस्कवरी। डिस्कवरी होने के बाद कि मुझे एक आईपी चाहिए तो राउटर ऑफर करेगा कि हम ये आईपी एड्रेस आपको प्रोवाइड कर सकते हैं, जिसमें से पीसी मेरा क्या करेगा, रिक्वेस्ट भेजेगा सर्वर या राउटर को कि मुझे ये आईपी एड्रेस मिल जाए। उसके बाद एक्नॉलेजमेंट आपके पास आ जाएगी और आपको आईपी एड्रेस मिला है या नहीं मिला है वो पता चल जाएगा। अगर आईपी एड्रेस मिला है तो जो रेंज आपने सिलेक्ट की होगी वो मिल जाएगा। अगर आईपी एड्रेस नहीं मिलेगा तो वहां पे एक एड्रेस आ जाएगा, Apipa address, automatic private IP address, जिसकी रेंज 169.254.0.0 से स्टार्ट हो जाती है। तो आइए हम प्रैक्टिकल की तरफ चलते हैं और आपको दिखाता हूं DORA Process. तो ये मैं राउटर के ऊपर जाके एक कमांड दे रहा हूं, अनेबल कॉन्फ़िगर टर्मिनल। अब आपको पता है DORA Process करने के लिए पहले मेरे राउटर का logical address होना चाहिए। तो मैंने अपने फास्ट इंटरनेट, इथरनेट को आईपी दे दिया 192.168.1.1 वन, जिसका गेटवे मैंने सबनेट मास्क दे दिया triple five triple time two fifty five, मतलब सी क्लास का एफएलएसएम यूज कर रहा हूं मैं। तो इसको नो शट डाउन किया। अब बारी आती है मेरे सिंटेक्स की, क्योंकि DORA Process इस सिंटेक्स के बाद चलेगी। सिंटेक्स है आईपी DHCP पूल, पूल का कोई नाम, तो मैं A2IT दे देता हूं पूल का नाम। अब किस नेटवर्क का आईपी एड्रेस रिक्वेस्ट हो रहा है पीसी से, तो मैंने एक नेटवर्क डाला 192.168.1.0 और सबनेट मास्क वही डाल दिया जो है। इस नेटवर्क का मतलब है कि अब मेरे पूल के अंदर जीरो से लेके 255 तक आईपी है, जिसमें जीरो रिजर्व है नेटवर्क के लिए, 255 है broadcast के लिए। तो एक नंबर आईपी जो है वो ऑलरेडी मैंने गेटवे को दे दिया, तो तीन आईपी मेरे ऑलरेडी रिजर्व हो चुके हैं। तो इसीलिए मेरे पास जो टोटल आईपी बचते हैं 254 बचे थे, 253 आईपी बचेंगे अब। और मुझे यहां पे मेंशन करना पड़ेगा कि मेरा डिफॉल्ट गेटवे या डिफॉल्ट राउटर क्या है, तो ये डाल दिया मैंने। इसके अलावा जो हमारा पीसी होता है, मैं एक बार पीसी ओपन करता हूं। पीसी के अंदर दो ऑप्शन होते हैं, DHCP और स्टैटिक। आप देखोगे यहां पे IP address, subnet mask, gateway के साथ डीएनएस सर्वर भी है। तो अगर आप DORA Process में डीएनएस सर्वर को ऐड करना चाहते हो, अभी तो मेरे पास नहीं है तो मैं रैंडमली ले लेता हूं, तो आप कर सकते हो। अब ये do show history करके आप कमांड देख लीजिए कि मैंने A2IT का एक पूल बनाया है। अब यहां पे डिस्कवरी स्टार्ट हो चुकी है, कैसे पता चलेगा? मैं कमांड लगाऊंगा शो आईपी DHCP, इसमें बाइंडिंग, कॉन्फ्लिक्ट और रिले की कमांड है। तो अभी तक इसमें कोई भी आईपी एड्रेस बाइंड नहीं हुआ है। ओके, तो मैं पीसी के ऊपर जाता हूं अपना सिंटेक्स लगाने के बाद जब मैं DHCP पे क्लिक करूंगा तो यहां रिक्वेस्टिंग हो रही है, ये देखिए, और DHCP request सक्सेसफुल। अब जितना टाइम क्लिक करने के बाद राउटर ने लिया, उस प्रोसेस के अंदर हमारा ये टाइम चला है। आप देख सकते हैं मैंने एक कमांड लगाई है शो आईपी DHCP बाइंडिंग, तो DORA Process के अंदर 1.2 का आईपी एड्रेस रिजर्व हो चुका है और इस हार्डवेयर एड्रेस को गया है। वो हार्डवेयर एड्रेस जो होगा वो मेरे पीसी का होगा। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं zero zero D zero B C A six seventeen thirty six, तो ये मेरे पीसी का मैक एड्रेस है। इसी तरह जब मैं दोबारा दूसरे पीसी पे DHCP करूंगा, यहाँ पे भी आईपी आ जाएगा थ्री, चौथे पे करूंगा इधर तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, मतलब पहला आईपी यहाँ पे हो चुका है, और इसके बाद DHCP यहाँ पे आ गया। तो ये ऑटोमेटिक आईपी एड्रेस मिल चुके हैं। राउटर पे जाके मैं शो आईपी DHCP बाइंडिंग करूंगा, मुझे सारी प्रोसेस यहां पे दिख जाएगी, कौन सा आईपी किस मैक एड्रेस को मिलेगा।
इस मेरे ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर बाइंडिंग कमांड भी आती है, इसमें कंफ्लिक्ट वाला भी आप चेक कर सकते हो कि अगर आईपी दो को मिल गया या नहीं मिला है। तो अगर कोई 1.1 का आईपी एड्रेस पीसी को मिल गया तो कंफ्लिक्ट आ जाएगा वहां पे। उसके अलावा यहाँ पे DHCP रिले मैंने कोई सेट नहीं किया हुआ तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगा। यहाँ पे मतलब इंफॉर्मेशन देख सकता हूं मैं, ये show IP DHCP relay information, उसके बाद में ट्रस्टेड सोर्स मेरे जो भी होंगे यहाँ पे वो, लेकिन यहाँ पे कोई रिले ऑप्शन ही नहीं है। और एक कमांड जो मेरे आईओएस में नहीं है, ओरिजिनल राउटर पे चल सकती है, that is show IP DHCP pool, कि कौन से पूल में से आईपी मिलता है DORA Process के लिए। तो दोस्तों ये था हमारा DORA process with practical DHCP configuration. और भी ज्यादा टेक्निकल न्यूज जानने के लिए हमारी वीडियो के ऊपर कमेंट जरूर करें, आपको कौन सा टॉपिक चाहिए हम आपके लिए वही टॉपिक लेके आएंगे। हमारे पास टेक्निकल टीम बहुत बड़ी है। अगर आपने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you so much. इस वीडियो को लाइक करें, लेटेस्ट टेक्निकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल A2IT ONLINE को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें।